Hello students, welcome back to the another video. जैसा कि आप लोग जानते ही हैं कि ICSI CSEET bulletin नाम का एक आपका पब्लिकेशन पब्लिश करता है, जिसमें कि ये मंथली बेसिस पर होता है। आ, हमने I think सितंबर तक का बुलेटिन कवर कर लिया था। अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो आप उसको चैनल पर जाकर देख सकते हैं। It's very important because आपको करंट अफेयर से रिलेटेड सारी अपडेट्स इसमें मिल जाती हैं, ठीक है। और हमने इसको बहुत शांति से आराम से सब चीज़ें डिस्कस करी थी। मैंने आपको तैयारी करने का मेथड भी बताया था और उसमें आप लोगों के काफ़ी अच्छे कुछ सजेशंस भी मिले थे, उसको मैं टाइम टू टाइम बेसिस पर इनकॉर्पोरेट भी करता रहता हूँ, ठीक है। तो अब इसमें क्या है, क्या क्या चीज़ें हमारे को पढ़नी है, कौन से क्वेश्चंस को किस तरीके से हैंडल करना है कुछ, और जो भी करंट अफेयर्स के बारे में हम डिटेल में डिस्कशन करते हैं वो एज यूजुअल हम इसमें भी कर कर चलेंगे, ठीक है ना। तो देखिए, अगर आप लोगों को अब जैसे कि क्या है, अब नवंबर मंथ में आपका पेपर भी है, ठीक है ना। सो मतलब मैं कहूँगा कि अगर आपको टाइमली बेसिस पर मिल जाता है वीडियो तो आप प्लीज़ इसको एक बार सुन लीजिए, ठीक है ना। और जितना आपने कर लिया उसको आप अपना बस पकड़ बनाकर उसको बार बार रिवाइज़ कीजिए, ठीक है ना। ज़्यादा कुछ नया पढ़ने के चक्कर में मत लगिएगा प्लीज़, ठीक है। और मैंने जो उस वीडियो में आपको बताया था, अगर आपने I think September month की देखी होगी तो उसमें ही मैंने इस जो इस मंथ इस मंथ की करंट अफेयर्स के बारे में मैंने उसी मंथ में आपको रेफरेंस दे दिया था। अगर आप उसके बाद इसको सुनेंगे तो आपको बहुत अच्छे से चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं तो सर कि अक्टूबर में इसमें हम क्या पढ़ेंगे। तो बेसिकली देखिए, अब जैसे आपको दे दिया एक ग्लोबल इनो, इनोवेशन इंडेक्स 2022, ठीक है ना। तो ये एक हमारे पार्ट पर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि भाई जब इंडेक्स आता है तो इसकी क्या कोई थीम के बारे में भी बताया जाता है, तो क्या हमारे को थीम के बारे में नॉलेज है। अभी आपको कुछ नहीं पता होगा, ऐसा मैं मानकर चल रहा हूँ, ठीक है। बट जब हम इस लेक्चर को ख़त्म करेंगे तो आपको उस चीज़ की सारी अंडरस्टैंडिंग होगी कि सर इंडेक्स का मतलब होता है इसमें तो रैंकिंग दी जाती है, तो क्या इंडिया जो है रैंकिंग में नीचे गिरा है या ऊपर उठा है, ये सब कैसे पता चलेगा। इसलिए मैं आपको रेफरेंस के साथ सारी चीज़ें बता दूंगा, तो आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस आप आराम से इस वीडियो को सुनते जाइए, ठीक है। उसके बाद करंट अफेयर्स हैं और जो कि कुछ सैंपल क्वेश्चंस वगैरह हैं वो हम डिस्कस करेंगे ही। अगर आप इस वीडियो को मेरे सुनते रहते हैं तो आपको एज यूजुअल पता होगा कि सर किस तरीके से कराते हैं, ठीक है ना। तो एज यूजुअल हमारे प्रेसिडेंट सर का मैसेज है, आप उसको पढ़ना चाहें तो प्लीज़ ज़रूर पढ़िएगा, ठीक है। मैं बात कर लेता हूँ ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के बारे में, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या है, जो भी मतलब आईसीएसआई का स्टाफ है, आईसीएसआई के डायरेक्टर्स हैं, असिस्टेंट डायरेक्टर्स, एकेडमिक्स टीम के, वो इसको प्रिपेयर करते हैं। तो अब हम इसके बारे में पढ़ते हैं कि सर इसमें हमारे एग्जाम रिलेटेड आप बताइए, ठीक है सर ये तो पैराग्राफ फॉर्म में हमारे को बहुत सारी चीज़ें बता रखी है, आप ये बताइए कि हमसे क्या चीज़ें पूछी जा सकती हैं। तो देखिए स्टूडेंट्स क्या होता है, आ, मैं आपको बताता हूँ। जैसे मान लीजिए एक सेकेंड, 2015 था। 2015 में जो इंडिया की रैंकिंग थी, हमारे भारत की इंडिया की जो रैंकिंग थी वो थी 81। अब आपको इसको नोट कर लेना चाहिए। रीज़न क्या है, क्योंकि देखिए ये जो मैं फैक्चुअल डेटा आपके पास प्लेस कर रहा हूँ ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट बन जाएगा, ठीक है ना। आप जब इसको पढ़ेंगे इस तरीके से तो आपको शायद ये डेटा इसमें नहीं मिलेगा, जो कि आपको एग्जाम में आपकी एनालिटिकल थिंकिंग को इंप्रूव करने के लिए बहुत हेल्प रहेगा, ठीक है ना। जो एलिमिनेट करते हैं ना, मान लीजिए चार ऑप्शन है, आपको सर हमने दो तो एलिमिनेट कर दिए थे तो हम एक तरीके से 50% आंसर तक पहुँच गए हैं। तो सर अच्छा ठीक है सर, 2015 में तो 81 रैंक थी, फिर 2021 की अगर हम बात करें तो 2021 में 46 रैंक तक हम पहुँच गए थे। तो सर अब 2022 की अगर हम बात करें, क्योंकि हमसे तो सर हम तो 22 में खड़े हैं तो हम तो 22 से पूछेंगे, तो 22 में अब इंडिया की रैंकिंग क्या है, फोर्टियथ रैंक पर इंडिया खड़ा है। अच्छा सर आपने फोर्टियथ बोला, इसका मतलब क्या है सर, टोटल कितनी कंट्रीज हैं जिसमें से आपने फोर्टियथ इंडिया को रैंक दी, तो टोटल हम आप लिख सकते हैं टोटल 132 कंट्रीज का ये इंडेक्स जारी होता है, जिसमें इंडिया की हमारी रैंकिंग क्या है, फोर्टियथ है, ठीक है। चलिए अब सर आप थीम की भी बात कर रहे थे, तो बिल्कुल एक मैं थीम की बात कर रहा था जो कि हर साल की इसके लिए होती है, तो आप इस साल की जो थीम है वो लिख लीजिए, what is the future of innovation driven growth. अगर आप कहते तो मैं लिख देता हूं, what is the future of innovation driven growth, ठीक है। तो अब, अब आपको अगर कोई चार चीजें पूछ सकता है तो वो आप इसके बेसिस पर आंसर अपना फ्रेम कर सकते हैं कि आपको कोई इशू नहीं आएगा, ठीक है ना। और फिर अब जैसे एक ये ऑर्गेनाइजेशन के बारे में बता दिया, तो आपको एक आइडिया होना चाहिए कि सर ये क्या है। तो बेसिकली क्या है, एक इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की ऑर्गेनाइजेशन है जो कि ग्लोबल बेसिस पर है, ठीक है ना। और सर इसमें कितने मेंबर्स हैं आपको पता होना चाहिए, इसमें 193 मेंबर्स हैं, ठीक है। चलिए बाकी बहुत सारी चीज़ें हैं, अब इसमें भी आपको जैसे ये पढ़ने को मिल जाएगा। तो इस तरीके का, अब जैसे इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है, जेनेवा स्विट्जरलैंड में। तो ये कुछ फैक्चुअल ऐसा डेटा होता है जो कि आपको पास प्रिपेयर होना चाहिए और आपके लिए एग्जाम के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है, ठीक है ना। चलिए और बाकी ये सारी चीज़ें आपको मैं करी हुई है, एक बार आप ग्लिम्पसेस एक एट अ ग्लांस जैसे कहते हैं ना बर्ड आई व्यू, आप उसको देख सकते हैं और आप उसको अपना आइडिया रख सकते हैं, ठीक है ना। बट मैंने अपने पार्ट पर जो मैंने इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ हुई है वो आपको बता दिया। इसमें एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूँ, बेसिकली एक ना अटल, अटल टिंकरिंग, अटल टिंकरिंग लैब्स का एक जिक्र आता है। मतलब उसका क्या है, मतलब कि ये जो एक इस तरीके की, अगर आप इसको कभी गूगल भी करेंगे तो आपको पता चल जाएगा, इस तरीके की लैब्स खोलने का आ, मतलब लिया गया है प्रण, जिससे कि क्या हो कि जो भी सोसाइटी की प्रॉब्लम्स हैं उसको हम सॉल्व कर सकें। तो बेसिकली इन इनोवेशन लैब्स के द्वारा ये सारी चीज़ें होंगी कैरी आउट, ठीक है। चलिए उसके बाद जो भी कुछ आपके लिए इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है ना। हाँ, this is the important one. जैसे कि अब आपसे पूछा जा सकता है कि सर ठीक है, आपको भी पता है कि फाइव जी की सर्विसेज लॉन्च हो गई है और ये सारी चीज़ें आपको पता है, बट मैं आपसे एक इंपॉर्टेंट चीज़ पूछता हूँ कि अगर मैं आपसे पूछता हूँ कि सर फाइव जी की जो सर्विस है इसके यूजेस क्या-क्या या कहाँ-कहाँ हो सकते हैं, तो क्या आप इसका आंसर कर पाएंगे? तो कुछ चार पांच चीज़ें हैं मैं आपको बता देता हूं, because ये आपके लिए एक इंपॉर्टेंट हो सकता है कि मान लीजिए आपका एक क्वेश्चन बन जाता है और आपको चार ऑप्शन दे देते हैं, उसमें से एक आपको चूज करना होगा जो कि यूज होगा, अ, किसके लिए, फाइव जी की यूजेज हो गए, तो आपको वो सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। मैं आपको बता देता हूँ। पहला है आपका जैसे टेली मेडिसिन, ठीक है। अ, मुझे अगर लिखने की कोई ज़रूरत नहीं हो तो मुझे प्लीज़, अ, मतलब आप कमेंट बॉक्स पर मेंशन कर दीजिएगा, अगर, अ, वर्बली भी आप लिख सकते हैं तो प्लीज़ उसको लिख लीजिएगा, जिससे, अ, टाइम कम कंज्यूम होगा और हम आगे उसको शॉर्ट वीडियो में ही एक तरीके से काफ़ी हद तक हम कंटेंट को, अ, कंज्यूम कर सकते हैं, ठीक है। तो पहला हो गया टेली मेडिसिन, ठीक है ना। फिर दूसरा हो गया टेली सर्जरी। इसका क्या मतलब हो रहा है सर? इसका मतलब ये हो रहा है कि हम जो टेली मतलब, अ, ऑन अ फोन, फोन पर ही हम ये सारी चीज़ें उपलब्ध करवा सकते हैं कि मान लीजिए एक डॉक्टर है, ठीक है, मान लीजिए एक बहुत अच्छे डॉक्टर हैं जो कि, अ, सिर्फ दिल्ली में ही अवेलेबल हैं, ठीक है ना, और कोई किसी, अ, बिहार के बच्चे को, किसी पटना के बच्चे को, अ, या किसी पटना के सिटीज़न को इलाज करवाना है तो वो अपना इलाज करवाने दिल्ली नहीं आ पा रहे, तो क्या हम उनकी सर्विस फाइव जी की सर्विस से यूज़ करवा के वो सब चीज़ें इफेक्टिव मोड पर करवा सकते हैं, ठीक है ना। फिर तीसरा होम का ऑटोमेशन, बिजनेस का integration, cloud gaming and then Meta. तो इस तरीके की चीज़ें। अब जैसे क्या होगा, अब आपने एक बार सुन लिया होगा तो आपको एलिमिनेट करने में, क्वेश्चन को सॉल्व करने में दिक्कत नहीं आनी चाहिए, ठीक है। बाकी आपको बहुत सारी चीज़ें दे रखी हैं, इसमें भी अगर कहीं कुछ आपको इस तरीके का यूज़ मिल जाता है तो आप उसको देख सकते हैं, ठीक है ना। और बाकी आप इस चीज़ में काफ़ी कुछ खुद ही नॉलेजेबल रहते हैं, तो इसमें मुझे शायद आपको जो चीज़ें आपको नहीं पता थी शायद वो बताने में मुझे ज़्यादा अच्छा लगेगा, क्योंकि और जो आपको पता है इसलिए उसमें आपका कोई टाइम वेस्ट करके मुझे फ़ायदा नहीं है, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं हम थोड़ा सा। अ, ये तो कुछ मतलब बेसिक सी इन्फॉर्मेशन है, मतलब कुछ इसमें मुझे ऐसा नहीं लगा, ठीक है ना। तो आ, चलिए, तो कुछ क्वेश्चंस हैं जो कवर कर लेते हैं। एक इस तरीके का क्वेश्चंस होता है जो आपका हमेशा के लिए डाउट सा रहता है कि sir P Q R S को एस पी यू आर लिखा है। देखिए अगर आपको कोई चीज़ आती भी है तो प्लीज़ आप इसको स्किप कर कर आगे चल सकते हैं, ज़रूरी नहीं है आपको पूरा ही वीडियो सुनना है। हाँ, बट अगर आपको कहीं ना कहीं किसी चीज़ में डाउट है प्लीज़ कमेंट बॉक्स पर ज़रूर मेंशन करिएगा, मैं हो सकेगा तो नेक्स्ट वीडियो में उस चीज़ को कंसिडर कर लूँगा। तो सर अब इसको कैसे लिख सकते हैं हम, पी क्यू आर एस को सर एस पी यू आर लिखा है, इसका मतलब क्या हुआ सर, पी क्यू आर मतलब क्यू आर के बाद एस आया, ठीक है सर। फिर पी के बाद क्यू आ गया, ठीक है ना, S P U R R S T U, ठीक है ना, तो इसमें एस और टी मतलब एक पीछे हो गया, दो आगे हो गया, ठीक है। चलिए फिर पी क्यू आर, आर के बाद एस हो गया, इसका मतलब अब हमारे को सर ट्रेंड एक रिलेशनशिप समझ में आ रही है कि पहले और आखिरी में तो दो का गैप है, बाकी फिर नीचे से हम शुरुआत करते हैं, ठीक है ना। चलिए तो एम आई एल के, ठीक है ना, तो दो का गैप है मतलब एम एन, एन हटा देंगे, ओ हटा देंगे, पी आ जाएगा। चलिए सर अब यहाँ पर एक पहले आएगा मतलब एच आई, अगर हम एच आई लिखेंगे तो एच आई आ गया, ठीक है सर। और सर लास्ट वाले में भी हमारे को उसी तरीके से करना है, ठीक है सर, लास्ट वाले में भी दो का गैप करेंगे, पर जो इसका एल एम एन ओ, तो एल एम एन लिख लेते हैं हम, एल एम एन ओ, ठीक है ना, तो दो का गैप है तो दो का गैप करेंगे तो आप क्या लिखेंगे, एम एन हटा देंगे तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, पी एच ओ। अब आप खुद ही ऑप्शन में से देख सकते हैं, आपको ज़्यादा पूरा करने की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा इसका हमारा बी। चलिए बाकी ऑड वन आउट ये तो बहुत सिंपल है, इसमें मुझे आपका कुछ ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है। बट फिर भी अगर मैं कोई क्वेश्चंस आप लोगों के लिए आपको लग रहा है कि सर ये शायद आपने नहीं बताया, और अगर आप, अगर आप मतलब आगे कभी कोई वीडियो बनाते हैं, हमारा कोई डाउट है, तो प्लीज़ आप उससे पूछ लीजिए। जो सिंपल सा होगा मैं उसे कमेंट बॉक्स पर ही आपको रिप्लाई कर दूंगा, और नहीं तो आप उसको अगर कोई ज़्यादा बड़ा डाउट होगा तो मैं उसे, मुझे उसके लिए फिर वीडियो आपके लिए बनानी पड़ जाएगी। But it's depend upon the request, और आप इस वीडियो को जितना ज़्यादा स्टूडेंट्स के साथ शेयर करेंगे, हो सकता है कि मान लीजिए किसी क्वेश्चन पर आपका डाउट नहीं था, बट हो सकता है कि आपको वो कंसेप्ट नहीं समझ में आ रहा था, बट अगर आपने किसी के साथ, अपने कलीग्स के साथ, फ्रेंड्स के साथ वीडियो शेयर किया और उन्होंने वो डाउट पूछ लिया, तो इसका मतलब क्या हुआ, आपको भी उसका बेनिफिट मिल जाएगा, ठीक है ना। चलिए तो सबसे पहले अब कुछ current affairs के क्वेश्चन है जो हम डिस्कस कर लेते हैं, जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट बन जाते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, who has been made the national icon of election commission of India. ठीक है सर, मतलब एक हमारी जो कंट्री है उसमें एक इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, जिसको हम इलेक्शन, अब जैसे आप रिसेंटली अगर आप सुन रहे होंगे, अगर थोड़ा बहुत भी अगर आप आइडिया रखते हैं कि हिमाचल प्रदेश और गुजरात में इलेक्शन होने वाले हैं, ठीक है ना, तो उसकी जो डेट की नोटिफिकेशन है वो सब काम कौन करेगा, इलेक्शन ऑफ इंडिया करेगा। बट अब उससे रिलेटेड तो हमारे को कोई इन्फॉर्मेशन नहीं जाननी, हमारे को तो ये जानना है कि who has been the national icon. तो अच्छा, अब पहले इसमें एक चीज़ मैं बता देता हूँ आपको कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है उसके जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर है उनका नाम है राजीव कुमार। ये सिर्फ आपके लिए फैक्चुअल इंफॉर्मेशन मैंने बताई, और उन्होंने नेशनल आइकन को घोषित किया है, ठीक है, पहली चीज। अब किसको किया है तो वो आप जान लीजिए, पंकज त्रिपाठी जी, ठीक है, उनको उन्होंने क्या बनाया है, नेशनल आइकन बताया है। क्यों? क्योंकि उनके ऑब्जर्वेशन, उनके स्किल्स को देखकर कि भाई ये उस कॉज के लिए बड़े हेल्पफुल हैं, तो उन्होंने इनको नेशनल आइकन घोषित कर दिया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Question number 17, who among the following has been appointed as fiftieth chief justice of India from effective from ninth November. जब आपका एग्जामिनेशन होगा उस डेट से किस चीफ जस्टिस का पीरियड, अ, एक तरीके से जो मैंने आपको, मैंने आपको बोला था कि मैंने आपको सितंबर की बुलेटिन में ही इसका रेफरेंस दे दिया था कि जो कि आप आगे पढ़ेंगे, और देखिए वो करंट अफेयर एक तरीके से आ गया है। तो मैं आपको बता दूँ जो अभी at present chief justice of India है जो कि फोर्टी नाइन्थ है, वो कौन है? हमारे उदय उमेश ललित हैं, ठीक है। और जिनको अब अपॉइंट किया गया है वो है हमारे चंद्रचूड़ सर, ठीक है। तो ये हमारे फिफ्टियथ चीफ जस्टिस होंगे। और मैं आपको ये एक चीज और बता दूँ, क्या ये 2023 में रिटायर्ड हो जाएँगे? नहीं, इनका जो टेन्योर है वो टेंथ इलेवन ट्वेंटी ट्वेंटी फोर तक रहेगा, ठीक है। तो अब एक तरीके से आप लोगों को ये करंट अफेयर 23 में तो कम से कम और 24 में भी मोर और लेस काफ़ी हद तक आपको नहीं पढ़ने को मिलेगा जो आने वाले स्टूडेंट्स हैं। क्यों? क्योंकि फिफ्टियथ चीफ जस्टिस एक, अ, तकरीबन तकरीबन 2 साल के लिए रहने वाले हैं, ठीक है। चलिए बाकी अब अगर आप पूछें कि सर, अ, ठीक है ये दो का तो आपने बता दिया, बाकी दो कौन है अगर हम, अ, तो जानने की वैसे अगर आपको ज़रूरत है तो आपको मैं बता देता हूँ। विनीत सरन जी भी हमारे एक फॉर्मर सुप्रीम कोर्ट के जज रहे हैं, और जो, अ, ये रविंद्र, रविंद्र भट्ट जी हैं ये हमारे सुप्रीम कोर्ट के जज हैं, ठीक है। तो ये सिर्फ मैंने आपको रेफरेंस के लिए बता दिया जिससे कि आपको इन लोगों के बारे में भी जानकारी हो जाए। अब question number eighteen, who has been appointed as the presiding officer of the UAPA tribunal by the government of India? अब सर ये यूएपीए क्या होता है? तो देखिए यूएपीए मीन्स होता है अनलॉफुल एक्टिविटीज प्रिवेंशन एक्ट, ठीक है ना। तो ये इस एक्ट का जो ट्रिब्यूनल है उसमें किसको प्रेसाइडिंग ऑफिसर बनाया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने, तो आप उनका नाम जान लीजिए, उनका नाम है दिनेश कुमार शर्मा, ठीक है। क्योंकि अगर आप थोड़ा बहुत भी अगर आपको आइडिया होगा तो अभी आपने सुना होगा PFI, Popular Front of India करके एक ऑर्गेनाइजेशन थी जो कि टेररिस्ट एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व, अ, कुछ उनकी पाई गई थी गतिविधियाँ, तो उसको बैन कर दिया गया था, ठीक है ना। तो उसमें इन लोगों का बहुत बड़ा सपोर्ट रहा है, ठीक है ना। तो इसलिए मैं आपको ये रेफरेंस के लिए बता रहा हूँ। बाकी अगर अब आप जानना चाहते हैं कि सर बाकी के लिए भी हमारे को बता दीजिए, तो पंकज भाटिया जी एक तरीके से, अ, जो यूपी में एक डिस्ट्रिक्ट है बस्ती, उसके जज हैं। विवेक शर्मा जी की अगर हम बात करें तो ये इलाहाबाद हाई कोर्ट के, इलाहाबाद प्रयागराज जिसको भी है, जो भी आप समझते हैं, उनके, अ, जस्टिस हैं ये। और जो अगर हम राजीव मिश्रा जी की बात करें तो ये तो एक नॉर्मली सीईओ हैं एक बैंक के, ठीक है ना। तो जो आपका एक आंसर था वो मैंने आपको उसके लिए स्पेसिफिकली बता दिया है, ठीक है ना। अब जैसे अब आप ये पढ़ रहे हैं तो अब आपको यूएपीए का मतलब नहीं पता, इसलिए बट अब हमारे गाइडेंस हमारे सपोर्ट से आपको इस चीज़ की हेल्प मिल जाती है, ठीक है ना। चलिए तो आगे चल सकते हैं हम, चलिए। Mulayam Singh Yadav who passed away, 19 question में पढ़ रहा हूँ, Mulayam Singh Yadav who passed away recently had served as the chief minister of which state, ठीक है ना। तो जो भी लोग हैं उस स्टेट से बिलोंग करते हैं उसको उनका आंसर पता होगा, बट कोई बात नहीं, अगर आप लोगों को नहीं भी पता तो मैं आपको बता दूँ, उत्तर प्रदेश ये जो कि यंगेस्ट चीफ मिनिस्टर रहे हैं एक अखिलेश यादव, उनके फादर का नाम है, जो कि अभी रिसेंटली पास्ड अवे, जिनकी रिसेंटली अभी डेथ हो गई थी, ठीक है ना। तो और बाकी अब किस टेन्योर वगैरह में थे ये आपको जानने की जरूरत नहीं है, ये फिर पॉलिटिक्स में आ जाएगा, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन है आपका, आ, कहता है ग्लोबल हंगर इंडेक्स, और ये सच में ही मतलब आ, अगर मैं कहूँ तो बड़ा मतलब इंडिया के लिए हमारे बहुत बहुत नेगेटिव चीज़ है इसमें, मतलब मुझे बड़ा दुख भी हो रहा है इसको बताने के लिए कि देखिए कहीं हम 2021 में 101 रैंकिंग पर थे, पर इसमें हमारी कंट्री स्लिप हो गई और हमारी कंट्री की रैंकिंग 107 तक हो गई। देखिए ये एक नंबर नहीं है स्टूडेंट्स की सर 101 हमने रट लिया, 107 रट लिया। आप इसको अगर महसूस करेंगे तो कहीं ना कहीं आप सोचेंगे कि हमारे से छोटी-छोटी कंट्रीज़ भी कहीं ना कहीं कभी-कभार आगे चली जाती हैं। मान लीजिए बांग्लादेश हो गया, श्रीलंका हो गया, कभी-कभार ऐसा होता है कि ये हमसे आगे पहुँच जाती हैं उस चीज़ में, चाहे हैप्पीनेस की बात कर लीजिए, चाहे हंगर की बात कर लीजिए। तो कहीं ना कहीं इस पॉइंट ऑफ व्यू पे हम लोगों को सोचना होगा, इसलिए क्योंकि आप ये चीज़ें रट लेंगे उससे कोई फ़ायदा नहीं होगा, आप उस चीज़ को महसूस करेंगे। अब जैसे मान लीजिए अगर मैं इसका रेफरेंस नहीं देता तो आपके लिए ये 107 सिर्फ नंबर बन जाता, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं आप उ-, अब उस चीज़ को समझ भी सकते हैं। अच्छा एक चीज़ और मैं आपको बता दूं, सर आपने ये तो बता दिया 101, 101, सा-, 107, टोटल कंट्रीज़ कितनी हैं? तो अगर मैं आपको बताऊं तो ये भी आप देखिए कि टोटल 101 कंट्रीज़ में हमारी रैंक 107वीं रैंक है। बड़ी सोचने वाली बात है स्टूडेंट्स, तो इस चीज़ पर भी आपको गौर करना चाहिए, ठीक है। तो विद this, अ, हमने ये सारे current affairs आपके डिटेल में बहुत अच्छे से डिस्कस कर लिए, ठीक है। तब भी अगर आपको लगता है कि सर हमारे को इस करंट अफेयर में, हमारे को इस टॉपिक में, ठीक है ना, मैंने कुछ अपनी इस तरीके से वीडियोस भी बनाई हुई है, अगर आपको किसी और भी टॉपिक में अगर दिक्कत है तो प्लीज़ आप अपना व्यूज़ को शेयर कीजिएगा, ठीक है ना। और जैसा भी होगा मुझे टाइमली बेसिस पर जैसे ही टाइम मिलता है मैं आपके लिए वीडियो जरूर बना दूंगा, ठीक है। सो तब तक के लिए good bye and all the best for your examination, ठीक है। बहुत अच्छे से एग्जामिनेशन करिएगा। टिप्स तो वैसे मैं इस तरीके से देता ही रहता हूँ, बट फिर भी अगर आपको कुछ ही किसी चीज़ की रिक्वायरमेंट हो तो मैंने आपको फ्रीली बोल रखा है, आप उसको पूछ सकते हैं। चलिए, thank you so much, God bless you all.